Skraup method of synthesis of quinoline, मतलब quinoline का हम लोग सिंथेसिस करेंगे। अब इसके लिए क्या किए हैं, एनिलिन लिए हैं और ग्लिसरॉल लिए हैं। इसको हीट करा रहे हैं H2SO4 और एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के प्रेजेंस में, जो कि है इस केस में नाइट्रोबेंजीन। तो एनिलिन लिए हैं तो हम लोग को मिला quinoline, और अगर एनिलिन का कोई और डेरिवेटिव्स लेते हैं तो हम लोग को मिलता quinoline का और डेरिवेटिव। तो इसका अब आगे हम लोग मैकेनिज्म देखते हैं। ग्लिसरॉल है, ग्लिसरॉल रिएक्ट करेगा H2SO4 से और ये बनाएगा प्रोप 2 इन 1 अल, या इसी को हम लोग बोलते हैं एक्रोलिन। इसका दूसरा नाम हो गया एक्रोलिन या प्रोप 1 2 3 प्रोप 2 में इन 1 में अल। स्टेप में ये एनिलिन एक्रोलिन से रिएक्ट करेगा और ये नाइट्रोजन एटम एनिलिन का इस कार्बन के साथ जुड़ जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे उसी को बॉन्ड दिखा देते हैं। ये नाइट्रोजन है, ये इस कार्बन से जुड़ा और इस तरह से इसका बॉन्ड फॉर्मेशन हो गया। यहाँ पे ये हाइड्रोजन ग्रुप। अब ये जो बॉन्ड टूटा है तो और ये नाइट्रोजन के साथ अटैच हुआ है, तो यहाँ का एक हाइड्रोजन निकल के यहाँ पे आया और यहाँ पे बच गया एक हाइड्रोजन। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, H+ ion हम लोग ऐड करेंगे। अब ये क्या होगा, नाइट्रोजन पे जो लोन पेयर है ये यहाँ पे आएगा और नाइट्रोजन और इस कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बनेगा। दिखाते हैं उसको हम लोग इस तरह से, नाइट्रोजन और इस कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बना। अब ये और ये कार्बन के बीच में जो डबल बॉन्ड था ये वाला, ये उठ करके जाएगा और इस कार्बन के साथ अटैच हो जाएगा यहाँ पे ये इस तरह से, और ये ऑक्सीजन है, ठीक। अब ये ऑक्सीजन डबल बॉन्ड था, ये टूटेगा, ऊपर जाएगा और कीटो एनोल टोटोमेरिज्म शो करेगा। ये हाइड्रोजन यहाँ पे जाके जुड़ेगा। अब इसको हम लोग इस तरह से दर्शा देते हैं NH। अब नाइट्रोजन का यहाँ पे टेट्रावैलेंसी शो कर रहा है, इसलिए ये हो गया पॉजिटिव चार्ज, और ये जो हाइड्रोजन हम लोग ऐड किए हैं ये जाके जुड़ेगा इस वाले कार्बन पे। अब नेक्स्ट स्टेप में H+ ion यहाँ से बाहर किए, पहले ऐड किए थे, अब हम लोग इसको एलिमिनेट कर रहे हैं। तो ये कहाँ से एलिमिनेट होगा, इस वाले जो कार्बन पे ये हाइड्रोजन बॉन्ड है ये एलिमिनेट होगा और यहाँ पे डबल बॉन्ड बनेगा, और ये नाइट्रोजन कार्बन के बीच में ये डबल बॉन्ड बनाता, ये उठ करके यहाँ आएगा और नाइट्रोजन न्यूट्रल हो जाएगा, इसको इसका लोन पेयर मिल जाएगा। ठीक है, उसको हम लोग इस तरह से ड्रॉ करते हैं।
यहाँ पे ये नाइट्रोजन, नाइट्रोजन को इसका मिल गया लोन पेयर, नाइट्रोजन के पास एक हाइड्रोजन, यहाँ पे OH बॉन्ड, यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड और ये डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, -H2O, यानी यहाँ से वाटर बाहर कर रहे हैं तो यहाँ से OH और इस कार्बन से एक H बाहर आएगा और ये कार्बन और ये कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बन जाएगा। ठीक है, उसको हम लोग दिखाते हैं इस तरह से। नाइट्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन, नाइट्रोजन पे लोन पेयर, अब यहाँ पे बन गया डबल बॉन्ड और ये जैसा था उसी तरह से। नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, इस हाइड्रोजन को एलिमिनेट करना है। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, कोई सी भी ऑक्सीडेंट का यूज करेंगे। तो इस केस में हम लोग यूज किए हैं नाइट्रोबेंजीन C6H5NO2, इसका यूज किए हैं। तो यहाँ से हाइड्रोजन बाहर हो जाएगा और हम लोग को मिलेगा ये quinoline. इस तरह से यहाँ पे भी डबल बॉन्ड, यहाँ पे भी डबल बॉन्ड और हम लोग को मिल गया quinoline. ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.